नमोस्तु गुरुवर, नमोस्तु गुरुवर, नमोस्तु गुरुवर, हे गुरुवर, प्रतियोगी परिक्षाओं में जो बिध्यारती, अपने इस्तर पर पूर्ण मेहनत करके, परिक्षा के प्रिथम या दोती इस्तर पार कर लेते हैं, पर अंतिम इस्तर तक नहीं पहु लेटे तो आप उन्हें सब से पहले तो इस बात के लिए प्रइरिद करो कि बेटा सर्वसेश्ट पाना है तो सर्वसेश्ट दो अप्णा सर्व lean किश्ट लगाओ गया तभी सर्विव मेज़ अपनी तरफ से कोई कमी न कर वर पर्याब तो पुर्षाद करने के बाद, यदि उसे वांचित परणाम न मिले, वांचित परणाम न मिले, तो आप उसे थोड़ा सा इंकरेज कीजिए, उसे हतासा से बचाईए कि वेटा कोई बात नहीं, तुमने अच्छा काम किया, अच्छा प्रयास किया, परणाम नहीं आ इसा होता है, लेकिन घबडाओ नहीं, कल ही मेरे पास एक युवक आया, वो बहुत हतास था, परिवार का बैग्राउन बहुत साउंड था, वो सिये के साथ एटेंप्ट कर चुका, सेलेक्ट नहीं हो पाया, बहुत हतास था, मैं क्या करूं, हमने का कुछ नहीं करूं, सिये नहीं बन पाय, सिये को पालने वाला बन जाओ, क्या बात हो गई, एक ही जगा थोड़ी, बंद दर्वाजे को मत देखो, खुले द्वार को देखो, दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जिनके हां सेहकलो सिये काम करते हैं, बले-बले पृतिस्थान चलाते हैं, और ज और सारी उन्वस्टी टॉपर को पालता है, लाको, तो क्या है, इसलिए कभी हतास मत हुए, सबसे बड़ी बात, बच्चों को मनवस्तिस्क में पहले ये अंकित करना चाहिए, कि मुझे क्या करना है, और दूसरी बात, यदि उसमें सफन नहों तो उनसे कहना चाहिए, तो ह होना ही था, अगर ऐसा हो भी जाए, तो घबलाओ नहीं, एक दर्वाजा बंद होता है, दूसरा दर्वाजा खुलता हम उसमें आके बाद,